गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम पार्टनरशिप रिटायरमेंट चैप्टर से एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। अवकाश ग्रहण, जब किसी फर्म से कोई पार्टनर अवकाश ग्रहण करता है, कोई साझेदार अवकाश ग्रहण करता है तो उसके देय रकम की गणना किस प्रकार की जाती है? जो उसको रकम कुल दी जाती है तो उसकी गणना किस प्रकार की जाती है क्या क्या रकम होती हैं जो उसको दी जाती हैं। तो ये क्वेश्चन बोर्ड में कई बार पूछा जाता है कि अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार को कुल देय रकम की गणना किस प्रकार की जाती है। तो यहाँ पे देखते हैं, अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार को कुल देय रकम की गणना करने हेतु अवकाश ग्रहण करने की तिथि को उसका पूंजी खाता बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है? पूंजी खाता बनाया जाता है। और अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार की निम्नलिखित मदों में अपना हिस्सा पाने का अधिकारी होता है। कुछ ऐसी मदें होती हैं जो हिस्सा उसको मिलेगा। या उसके पूंजी खाता में आर्थिक चिट्ठा, जो चिट्ठा होता है के अनुसार उसकी पूंजी लिखने के बाद जमा पक्ष मतलब क्रेडिट साइड में निम्नलिखित मदों को लिखा जाता है। अब वो मदें कौन कौन सी होती हैं इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले अवकाश ग्रहण करने की तिथि को फर्म की जो ख्याति होती है, ख्याति के विषय में हम पिछले वीडियो में बता चुके हैं कि ख्याति क्या होती है, तो उसमें जो उसका हिस्सा होता है वह उसको दिया जाता है। फिर आर्थिक चिट्ठे के दायित्व पक्ष में प्रदर्शित अवितरित लाभ, अवितरित लाभ में जो लाभ अभी तक फर्म में बांटा नहीं गया है, या लाभ हानि खाता में जो लाभ है, संचय, जो संचय बना, संचय कोष बनाया गया है या जो पुराना संचय है या सामान्य संचय है आदि में उसका जितना भी हिस्सा है या जो भी राशि उसकी बन रही है उसमें उसको हिस्सा मिले, मिलेगा और उसकी गणना करके उसका उस हिस्सा उसको दे दिया जाएगा। फिर है अवकाश ग्रहण करने की तिथि को फर्म की संपत्तियों और दायित्वों के पुनर्मूल्यांकन, पुनर्मूल्यांकन क्या होता है कि जब कोई साझेदार अवकाश ग्रहण करता है तो ऐसी स्थिति में संपत्तियों का पुनर्मूल्यांकन किया जाता है, क्योंकि पहले उन संपत्तियों का मूल्य कुछ और होता है और करंट तिथि को या आज की जिस दिन वो अवकाश ग्रहण कर रहा है उस तिथि को उन संपत्तियों का मूल्य अलग होता है, तो उनके बीच में जो भी डिफरेंस होता है उससे या तो लाभ होता है। जैसे मान लीजिए कोई मशीन है और मशीन पहले दस हज़ार रुपये की हुआ करती थी, आज के दिन उसका रेट चौदह हज़ार रुपये है, तो चौदह हज़ार रुपये का रेट अगर होगा तो फिर चार हज़ार का प्रॉफिट हुआ, तो ये क्या हो गया, इस चीज़ को हम कहते हैं पुनर्मूल्यांकन करना है। तो अवकाश जब ग्रहण करता है कोई साझेदार तो संपत्तियों दायित्वों का पुनर्मूल्यांकन होता है और निर्मित लाभ हानि समायोजन खाता जिसको क्या बोलते हैं, profit and loss adjustment account या पुनर्मूल्यांकन खाता के अनुसार हुए लाभ में अगर उसमें कोई पुनर्मूल्यांकन करने पर कोई लाभ हो रहा है तो उसमें उसको हिस्सा दिया जाता है। किसको हिस्सा दिया जाता है? जो साझेदार होता है, जो अवकाश ग्रहण कर रहा होता है, उस साझेदार को हिस्सा दिया जाता है। फिर है उसकी पूंजी पर ब्याज। अगर उसने कोई पूंजी लगाई है कंपनी में तो उस पर जो भी ब्याज बनेगा उसकी कैलकुलेशन करके उसको उतना ब्याज दिया जाएगा। अगर कोई काम किया है, वेतन है या उसका कमीशन है या पारिश्रमिक आदि, यदि अदत्त है, अगर दिया नहीं, अदत्त मीन्स जो बकाया है या दे है, तो उसकी गणना करके उसको वह दे दिया जाएगा। इसके बाद अंतिम आर्थिक चिट्ठे की तिथि से लेकर, अंतिम आर्थिक चिट्ठे की तिथि से लेकर अवकाश ग्रहण करने की तिथि तक के बीच की अवधि का फर्म के अनुमानित लाभ, जो अनुमानित शुद्ध लाभ होता है, उसमें जो भी उसका हिस्सा होगा वह भी उसको कैलकुलेशन करके दे दिया जाएगा। संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी जो होती है, ज्वाइंट लाइफ पॉलिसी के समर्पित मूल्य, सरेंडर वैल्यू जो होती है, उसमें जो भी उसका हिस्सा बनेगा तो उसमें भी उसको उतना पैसा दिया जाएगा। तो आपने देखा कि जब कोई पार्टनर, जब कोई पार्टनर किसी भी फर्म से अवकाश लेता है, ठीक है, अवकाश मीन्स रिटायरमेंट लेता है कि वह और अधिक उस फर्म में कार्य नहीं करना चाहता है, तो ये कुछ मदें हैं जिनमें उसका हिस्सा बन, बनता है, <coughs> जिसकी गणना करके उसको यह हिस्सा दे दिया जाता है। तो आप समझ गए होंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।